नमस्कार दोस्तों, AWPL Education YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों, आज का हमारा वीडियो उन लोगों के लिए बहुती खास होने वाला है, जो लोग पत्री की समस्या से परेशान है दोस्तों, पत्री की समस्या बहुती दर्दनाक समस्या होती है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस परकार से आयरुवेदिक दवाओं से पत्री की समस्या से छुटकार आप पास सकते है इसलिए आप सभी इस वीडियो को सुरू से लेकर लाश तक देखे वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, सेर, कॉमेंट जरूर करे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकों जरूर प्रेस कर ले ताकि जब भी हम कोई नय वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकरी सबसे पहले आपको मिले तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि स्टोन डोग रस क्या होता है स्टोन डोग रस एस सिलिपेस वैलनेस प्राइविट लिम्टेड द्वारा तयार किया गया एक आयरवेदिक रस है ये प्रोडेक्ट किडनी में पत्री की समस्या के लिए एक जवरदस्त आयरवेदिक ओस्दी है स्टोन डोग रस के माध्यम से बहुत से लोगों ने बिना ओप्रेशन किडनी की पत्री से छुटकारा पाया है दोस्तों इस्टोन डोग रस किस-किस कमपोजिशन को मिला कर तयार किया गया है नम्बर एक, पसल वेदा एक्स्टक्ट, नम्बर दू, वरोन एक्स्टक्ट, नम्बर तीन, कुल्थी एक्स्टक्ट, नम्बर चार, घोकरू, नम्बर पाँच, कुथ एक्स्टक्ट, नम्बर चै, अलोवेरा रस, नम्बर साथ, अपामारग एक्स्टक्ट, नम्बर आठ, ज नमबर 10, Molliser Extuct तो दोस्तों इस परकार से Stone Dogress इन 10 कंपोजिशन को मिलाकर तयार किया गया है Stone Dogress के क्या-क्या फायदे होते हैं नमबर 1, किडनी के Stone को खतम करता है नमबर 2, किडनी के पत्री या Stone के दर्द में लाबदायक होता है नमबर 3, बार बार पेसाब होना, पेसाब पीला होना, पेसाब में जलन होना, रुक रुक कर पेसाब होना, पेसाब के बाद दर्द होना, अगर ऐसी समस्या है तो उसमें लाबदायक होता है नमबर चार, सरीर में पानी ज़्यादा देर तक ना टिकना जैसी समश्या को खतम करता है नमबर पांज, किड्नी में दर्द होना और किड्नी से समंधित सभी परकार के समश्याओं में लाबदाइक होता है इस्टोन डोगरस को परियोग में लेने की विदी क्या है? इस्टोन डोगरस का इस्तेमाल दिन में दो बार सुबह और स्याम कर सकते हैं नमबर दो, सुबह बोजन के बाद 20 एमेल और साम को बोजन के बाद 25 एमेल इस्टोन डोगरस ले नमबर तीन, बोजन करने से एक गंठे बाद दवा का परियोग करें नमबर चार, बहतर प्रणाम के लिए 250 मिली लिटर या 500 मिली लिटर दूद नियमत रूप से ले सकते हैं नमबर पांच, यहाँ दवा एक बहुत ही सक्ति साली उत्पाद है जो आपको गरम कर सकता है इसलिए दूद का सेवन जरूर करें अगर आप स्टोन डोगरस का सेवन करते हैं तो आपको क्या-क्या प्रहिज रखने चाहिए नमबर एक, आचार, इमली, नेम्बू, चटनी, आधी खटे पदार्तों के सेवन से प्रहिज करें नमबर दो, बहतर प्रणाम के लिए ठंड़े पानी का सेवन ना करें नमबर तीन, तेल मसाला, कोल्ड रिंक्स, ठंड़ा पेपदार्त सेवन ना करें नमबर चार, मार्केट के सभी तले भूने सामान खाना बंद कर दें नमबर पांच, दिन में तीन से चार लिटर पानी अवस्य पिएं नमबर चार, बहुत सारे पानी वाले फल और सलाद का सेवन खरें नमबर साथ, सराब का सेवन ना करें नमबर आठ, अगर बोतल लिकेज है तो उसको ना खरी दें AWPL, स्टोन डोगरस का MRP प्राइज क्या है, DP प्राइज क्या है और सेल पॉंट कितने मिलते हैं दोस्तो, AWPL, स्टोन डोगरस का MRP प्राइज 2520 रुपए है, DP प्राइज 2151 रुपए है और सेल पॉंट आपको इसमें 14 मिलते हैं तो दोस्तो, ये था आज का अमारा प्रोड़क्ट AWPL, स्टोन डोगरस उमीद करता हूँ, आपको हमारे दोरा दे गई जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, सेर, कोमेंट जरूर करें चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आएकों जरूर प्रेस कर ले, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले अगर आप ये प्रोड़क्ट अपने घर पे मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रेन के उपर देव हैं नंबर पर अभी कोल करें धन्यवाद